Hello everyone, welcome back to full stack web development course using React JS and Spring Boot. So guys, आज हम इस वीडियो में कोर्स का इम्प्लीमेंटेशन करने वाले हैं, ठीक है। सो एक्चुअली कोर्स होता क्या है, सो, यहाँ पर आप इसका आर्टिकल जो है डेवलपर मोजिला ऑफिशियल डॉक्स है ये, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं कि ये कोर्स है क्या, इसका यूजेस क्या है, ठीक है। सारी डिटेल्स यहाँ पर इन्होंने दे रखी है, बहुत ही डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं तो यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन गाइस मैं ना इतना डिटेल में आपको बताऊंगा नहीं, मैं केवल इसके यूजेस बता देता हूँ सिंपल लैंग्वेज में इसका यूज़ क्या होता है और ये हमारे कौन से प्रॉब्लम सॉल्व करता है, ठीक है। वो सारी चीज़ें जो ज़रूरी है वो मैं आपको बता देता हूँ, बाकी जो डीप में लर्न करना चाहते हैं वो यहाँ से इसको पढ़ सकते हैं एंड सीख सकते हैं, ठीक है। मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप जाके यहाँ पर ये डॉक्स एक बार पढ़िए, अच्छे से समझिए इसको, कोर्स को, ठीक है। कोर्स की पॉलिसी वगैरह क्या है, ठीक है। सो या बाकी गाइज जो जितना ज़रूरी है हमारी एप्लीकेशन के लिए वो तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ही, ठीक है। So now let's go to our application and अगर मैं इसको यहाँ से रिफ्रेश करता हूँ, first let me go to CORS configuration and मैं यहाँ से हमारी एप्लीकेशन को एंड इसको सेव करता हूँ एक बार, ठीक है। सो, पहले गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि इसका यूजेस क्या क्या है, ये हमारी कौन कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व करता है, ठीक है। सो, मैं इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ तो ये मुझे होम पेज पे रिडायरेक्ट कर रहा है। यहाँ पर मैं एक अकाउंट से लॉगिन हूँ जिसका नाम है रोज़ फ्लावर्स एंड रोज़ करके, ठीक है। ऑलराइट गाइस, सो इसका मतलब कि हमारा जो बेरर टोकन है वो लोकल स्टोरेज में स्टोर्ड है एंड हम यहाँ से लॉगिन कर पा रहे हैं। लेकिन लेकिन क्या होगा अगर मैं फ्रंट एंड में जाऊँ यहाँ से, ठीक है, एंड हमारी आ, इस एपीआई जो है इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। अब ये गाइस यूआरएल ध्यान से देखिएगा, ये जो यूआरएल मैंने दी है ना वो हमारे फ्रंट एंड की यूआई है, यूआरएल है जो यहाँ पर है, ठीक है। ये यूआरएल एंड यहाँ पर जो मैंने दी है वो सेम है, मतलब यहाँ पर जो यूआरएल है वही मैंने यहाँ पर दी दी है एंड इसको फिलहाल के लिए मैंने कमेंट आउट कर दिया है, ठीक है। एंड अगर मैं इसको सेव करता हूँ, हाँ कुछ हुआ क्यों नहीं, ओके I guess saved हो चुका है। एंड अब मैं इसको अगर रिफ्रेश करता हूँ तो अब देख, देखिएगा यहाँ पर क्या होता है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसने मुझे होम पेज पे रिडायरेक्ट करके भेज दिया है, वो जो लॉगिन वाला पेज था वो नहीं आ रहा है, मतलब कि हम लॉगिन नहीं हो पाए, ठीक है। जैसे मैंने इसको कमेंट किया, अब लॉगिन क्यों नहीं हो पाए, सो मैं कंसोल में जाके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर ये बोल रहा है कि access to H T T P S request at, and ये हमारा लोकल होस्ट 5454 जो हमारा बैकएंड चल रहा है वो है एट, एंड ये हमारी फ्रंट एंड यूआरएल है, ठीक है।
आ, इस पे इस यूआरएल को origin has been blocked by CORS policy, no access control allow origin header is present on the request resource, ठीक है। सो इस ये बोल रहा है कि जो CORS पॉलिसी है ना, इसकी वजह से आपका जो एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन में जो आपने हेडर भेजा है, ठीक है, इसको इसने डिनाइड कर दिया, मतलब हेडर वगैरह आप यहाँ से आ, नहीं भेज सकते, ये बोल रहा है, ठीक है। ये आ, और सिंपल भाषा में कि आ, जो CORS की पॉलिसी है इसने इस आपकी फ्रंट एंड यूआरएल को ब्लॉक कर दिया है। अब आप इस यूआरएल से इस एपीआई को नहीं फेच कर सकते, ठीक है, इसका मतलब ये है। ओके, सो अब इसका सॉल्यूशन क्या है? सो, इसके लिए गाइस हमारे पास CORS की कॉन्फ़िगरेशन होती है, वहाँ पर जहाँ हम सारी यूआरएल वगैरह बताते हैं, फ्रंट एंड की यूआरएल की। ये ये जो हमारी वेबसाइट है ये हमारी वेबसाइट है, ठीक है, इसको आपको ब्लॉक नहीं करना है, इसको आपको अलाउ रहने देना है, ठीक है, जब ये हाँ, इस एपीआई को फेच करेगा। सो ये कॉन्फ़िगरेशन एक्चुअली गाइस हमें बैक एंड में बन, बत, बतानी पड़ती है कि फ्रंट एंड की इस इस यूआरएल को आपको अलाउ करना है। सो यहाँ पर मैंने लोकल होस्ट वगैरह दी है एंड अगर कोई आपने डिप्लॉय की है सो वो भी यहाँ पर दे देनी है, ठीक है। सो ये यूआरएल देने के बाद आप ये भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि इस यूआरएल को कौन-कौन सी मेथड जो है, ठीक है, वो आपको अलाउ करनी है। सो यहाँ पर आप मेथड वगैरह देख सकते हैं, ठीक है। अब मेथड से मेरा मतलब क्या है? सो मेथड से मेरा मतलब है कि पहले मैं इसको अलाउ कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे ही मैं अलाउ करूँगा इसको तो जो CORS का एरर था वो चला जाएगा यहाँ से। हाँ सॉरी, इसको क्लोज ही कर देते हैं। हाँ, यहाँ पर जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अब CORS का एरर जो है वो चला जाएगा, ठीक है, एंड ये सब कुछ आ जाएगा मेरे पास। सो गाइज यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट वगैरह होती है, गेट रिक्वेस्ट वगैरह होती है। जैसे कोई पोस्ट को, सभी पोस्ट को फेच करने के लिए गेट रिक्वेस्ट का यूज़ होता है, नई पोस्ट को क्रिएट करने के लिए पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज़ होता है, ठीक है, जो हमने Spring Boot में डिफाइंड की थी। सो यहाँ से हम ये मेथड भी डिफाइंड कर सकते हैं कि <clears throat> ये यूआरएल कौन-कौन सी मेथड को एक्सेस कर सके, पोस्ट मेथड को, डिलीट मेथड को, गेट मेथड को, ठीक है। मान लीजिए हम किसी यूआरएल को, <clears throat> मतलब यहाँ पर जो यूआरएल दी है इनको हम डिलीट मेथड एक्सेस करना नहीं देने चाहते, ठीक है, डिलीट मेथड हम केवल पोस्टमैन से ही करेंगे। सो वो सारी कॉन्फ़िगरेशन आप यहाँ पर दे सकते हैं। एंड यहाँ पर मैंने स्टार दिया हुआ है, इसका मतलब कि सभी मेथड को अलाउ है। And one more thing important है जो कि है हेडर, ठीक है, इसमें कौन से हेडर आप पास करेंगे।
और कौन से एक्सपोज हेडर पास करेंगे, ठीक है, आ, कौन से एक्सपोज हेडर को आप, आ, एक्सेस देंगे, वो स-, आ, सारी चीज़ गाइस हम इस कोर्स में, आ, इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। सो आई होप कि आप इसका, आ, जो यूजेस है वो समझ गए होंगे एंड कौन सा जो प्रॉब्लम है वो ये सोल्व करता है ये भी समझ गए होंगे कि को, आ, ये जो क्रोम होता है ना ब्राउज़र, वो बाय डिफ़ॉल्ट कोर्स को डिसेबल रखता है, ठीक है, मतलब, आ, रिक्वेस्ट को एक्सेस नहीं करने देता है, सो सिक्योरिटी की वजह से। इसलिए हमें बैक एंड में बताना पड़ेगा कि हाँ ये हमारी एपीआई है, इसको आप एक्सेस दे दो, ठीक है। Alright guys, so now without wasting any time let's get started. Uh, इसको मैं क्लोज कर दूंगा एंड अब जो हमारी एप्लीकेशन है इसको भी मैं यहाँ से क्लोज करूँगा, ठीक है। And what I am gonna do is यहाँ से ओपन कर लूँगा हमारी कॉन्फिग फा-, आ, कॉन्फिग पैकेज में ऐप कॉन्फिग को, ठीक है। यहाँ पर सी एस आर एफ हमने डिसेबल कर रखा है एंड इसके बाद यहाँ पर हमें देना है कोर्स का, सो डॉट डॉट कोर्स, ठीक है। अ, कोर्स की कॉन्फ़िगरेशन गाइस जो है ना वो हमें ऐप कॉन्फ़िग में ही देनी है, जहाँ पर हमने स्प्रिंग सिक्योरिटी लगाई है ना, अ, उसी फाइल में हमें इस, अ, कोर्स की कॉन्फ़िगरेशन देनी है। ओके, सो ये हमारी स्प्रिंग सिक्योरिटी का बाकी का कोड है एंड यहाँ पर हम कोर्स की कॉन्फ़िगरेशन दे देंगे, ठीक है। सो, अ, ओके, डेप्रिकेटेड बोल रहा है, सो कोर्स इसको कुछ इस तरह न्यू वे में डिफाइन करेंगे ताकि ये डेप्रिकेटेड ना बोले हमें। एंड कॉन्फ़िगरेशन सोर्स आएगा, देन यहाँ पर हमें कॉन्फ़िगरेशन सोर्स देना पड़ेगा। सो कॉन्फ़िगरेशन सोर्स एक्चुअली यहाँ पर ऐसा आएगा एंड यहाँ पर मैं दे देता हूँ इस तरह, ठीक है। ऑलराइट गाइस, सो इतना था यहाँ पर स्प्रिंग सिक्योरिटी में, आ, स्प्रिंग सिक्योरिटी की जो फिल्टर चेन क्लास है। अब इसके लिए यहाँ पर एक मुझे ये जो मेथड यहाँ पर मैंने डिफाइन किया है ना, कोर्स कॉन्फ़िगरेशन सोर्स, ये मेथड मेरे पास नहीं है, सो मुझे इसको क्रिएट करना पड़ेगा। सो लेट्स क्रिएट। ओके, यहाँ पर मैंने वो मेथड क्रिएट कर दी है। अब इसमें हम सारी कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे जो अभी अभी मैंने आपको बताई, लाइक कौन कौन सी एपीआई को, सॉरी, कौन कौन से फ्रंट एंड यूआरएल को हमें एक्सेस देना है, कौन से हेडर को एक्सेस देना, कौन से मेथड्स को एक्सेस देना है, ठीक है, वो सारी कॉन्फ़िगरेशन हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं।
ओके, सो इसको तो मैं रिमूव कर ही दूंगा पहले। तो यहाँ पर ये जो रिटर्न नल है यहीं से स्टार्ट करते हैं गाइस। यहाँ पर मैं दूंगा new CORS configuration, CORS configuration source, ठीक है। सो जैसे मैं, आ, ये डिफाइन करूँ, करूँगा तो ये मुझे एक ओवरराइड मेथड दे देगी। अब इस मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे हम यहाँ पर, ठीक है। So let's start. Okay, and, uh, CORS configuration, CORS configuration CFG equal to new CORS configuration CFG equal to new CORS configuration. Okay, अब CFG में हम, अ, सब कुछ सेट करेंगे। सो लेट्स डू दिस। पहले, अ, CFG डिक्लेयर कर दिया, कॉन्फ़िगरेशन, इसका टाइप जो है वो कॉन्फ़िगरेशन है, then CFG new configuration. Okay, अब इसमें हम, अ, सारी चीज़ें सेट करेंगे, लाइक, अ, कौन-कौन से हेडर वगैरह जो यूआरएल वगैरह है ना, इसके लिए हमारे पास इसमें मेथड मिलेगी। So C F G dot, uh, U R front end U R L को सेट करने के लिए यहाँ पर हमारे पास मेथड होती है, uh, set allow origins. So guys यहाँ पर ना आप, uh, बहुत सारी मेथड्स वगैरह देख सकते हैं, ठीक है। आई गेस तीन, तीन से, uh, एट, एट मेथड्स है, ठीक है। वो सारी मेथड्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। इसमें हमें ज़रूरत फ़िलहाल एपीआई के लिए हम कौन सी यूज़ करेंगे। सो एपीआई के लिए है हमारे पास अलाउ ओरिजिन, ये वाले अलाउड ओरिजिन्स, ठीक है। So let's use this allow origins, and इसके अंदर हम अरे लिस्ट में यूआरएल पास कर सकते हैं, ठीक है, अरे डॉट लिस्ट। एक्चुअली ये अरे को मुझे जावा डॉट यूटिल्स अरे लिस्ट नहीं, arrays, arrays dot as a list. Okay, and list में यहाँ पर हम सारी कुछ पास कर सकते हैं। अ, वैसे अगर आप, अ, लिस्ट में पास ना करना चाहे, ठीक है, सभी को पा-, अ, अलाउ करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अ, इसके लिए आप, अ, यहाँ पर आपको कलेक्शन डॉट सिंगलटन लिस्ट में स्टार देना पड़ेगा, ठीक है, कलेक्शन डॉट सिंगलटन लिस्ट में स्टार देना पड़ेगा। वो कैसे करते हैं वो मैं नेक्स्ट मेथड में आपको बताता हूँ, ठीक है। सो फिलहाल के लिए so what I am gonna do is मैं, अ, हमारी जो लोकल होस्ट की यूआरएल है इसको अलाउ कर दूंगा यहाँ से, ठीक है। इसके अलावा बाकी सारी आप गाइस यहाँ पर अलाउ कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। ओके, अब C F G dot set allow methods, ये वाली, ठीक है। अब अलाउ मेथड्स में गाइस हम स्टार दे देंगे सभी मेथड्स को। अब सभी मेथड्स मैंने यहाँ पर बताया था कि आपको सभी मेथड यहाँ पर भी देनी है, हाँ तो दे सकते हैं, ठीक है। वो कैसे दे सकते हैं मैं यहाँ पर हाँ, दिखाता हूँ। सो यहाँ पर देना है आपको collection, collections, collections, collections dot singleton list, singleton list, and यहाँ पर आपको दे देना है स्टार, स्टार देना है, ठीक है, दैट्स इट. ओके, सो ये सिंगलटन लिस्ट में यहाँ पर सभी मेथड्स अलाउ हो जाएगी इसको। ओके, वेट कहाँ गया, यहाँ पर सिंगलटन लिस्ट में आ, सभी मेथड्स अलाउ हो जाएगी। अब ये जो सिंगलटन लिस्ट मैंने यहाँ पर दी है वो आप अलाउ ओरिजिन्स में भी दे सकते हैं, अगर आ, यहाँ पर अरे ऑफ लिस्ट नहीं देना चाहते हैं, सभी को, आ, सभी को एक्सेस देना चाहते हो तो, ठीक है। एंड सेम गाइस मेथड में भी आप यहाँ पर अरे लिस्ट, अरे लिस्ट भी दे सकते हैं अगर आप सभी मेथड्स को अलाउ नहीं करना चाहते तो। Okay, that's great. Now C F G dot set allow credential कर देंगे। सो अलाउ क्रेडेंशियल में यहाँ पर ट्रू दे देते हैं। Then C F G dot set allow headers, ठीक है, कौन कौन से हेडर आप दे सकते हैं। सो हेडर्स में भी मैं यहाँ पर ये वाला सभी, सभी हेडर्स को अलाउ कर दूंगा, ठीक है। C F G dot set expose header, ठीक है, कौन, अ, कौन कौन से हेडर आप एक्सपोज करेंगे। सो एक्सपोज के लिए फ़िलहाल तो हम गाइस ऑथराइजेशन का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सो इसके लिए let me give here array list, array list दे देते हैं, ठीक है, कंट्रोल we, एंड यहाँ पर ऑथराइजेशन दे देता हूँ फ़िलहाल के लिए, ऑथराइजेशन, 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 ठीक है, इसी को हम एक्सपोज कर रहे हैं। एंड इसकी एज लिमिट वगैरह यहाँ पर सेट कर सकते हैं। सो सेट मैक्स एज कर देता हूँ, मैक्सिमम एज इसकी कितनी होनी चाहिए, सो three six double zero L, हाँ दे देते हैं। अब यहाँ पर रिटर्न हमें क्या करना है, सो ये जो सी एफ जी का हमने ऑब्जेक्ट बनाया ना, इसी को यहाँ पर रिटर्न कर देना है।
ठीक है guys, so, uh, that's it for our CORS configuration, इतना ही था। ठीक है, इसमें आपने CORS Configuration, uh, कॉन्फ़िगर कर दी है। एक बार फिर से गाइस मैं समझा देता हूँ। पहले तो हमें यहाँ पर CORS में CORS configuration source and then configuration ये देना पड़ेगा। यहाँ पर हम, अ, इस ये नई मेथड यहाँ पर हम डिफाइन करेंगे। सो ये हमारी मेथड आ चुकी। देन यहाँ पर न्यू CORS Configuration सोर्स करके, अ, डिफाइन करेंगे तो इसके अंदर हमें, अ, एक ओवरराइड मेथड मिल जाएगी जिसको हमें इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद हमने यहाँ पर सी एफ जी डिफाइन किया। देन सी एफ जी में सेट अलाउ ओरिजिन्स हमने सेट किया। सेट अलाउ ओरिजिन्स का मतलब हमारी जो सारी फ्रंट एंड यू आर एल है वो यहाँ पर सेट करी। इसके बाद मेथड इसको बताया कि इस, इस, इन इन मेथड को, आ, एक्सेस देना है। ठीक है, यहाँ पर हमने स्टार दे दिया, इसका मतलब सभी मेथड्स को हमने एक्सेस दे दिया है ये वाली यूआरएल से। इसके बाद, आ, क्रेडेंशियल को ट्रू कर दिया। देन हेडर, हेडर भी सभी दे दिए। एक्सपोज हेडर में केवल हमने ऑथराइजेशन ऑर्डर, हेडर दिया है। आप चाहे तो मतलब, आ, ये आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिपेंड करता है। ठीक है, फिलहाल हमारी एप्लीकेशन में केवल ऑथराइजेशन की रिक्वायर्ड है तो मैंने ऑथराइजेशन को दिया। आप चाहे तो दूसरे भी दे सकते हैं अगर आपको ज़रूरत पड़ी तो, और भी मेथड्स यहाँ पर मतलब हेडर्स यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। देन हमने यहाँ पर रिटर्न कर दिया सी एफ जी को। ठीक है guys, so that's it for this video. ठीक है, अब, uh, CORS को गाइस हम ऐसे, uh, चेक तो नहीं कर सकते पोस्टमैन में। ठीक है, जब, uh, हम इसके लिए फ्रंट एंड बनाएंगे ना, फ्रंट एंड में एपीआई इंटीग्रेट करेंगे, फ्रंट एंड को बैक एंड के साथ जब कनेक्ट करेंगे तब ये ऑटोमेटिक चेक हो जाएगा अगर हमें CORS की कोई, आ, ब्लॉक एरर नहीं मिलता है तो। अगर CORS का कोई ब्लॉक एरर मिला तो हमारे इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस करना रहेगा, अदरवाइज नहीं करेंगे। ठीक है, so that's it for this video guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर।